नमस्कार, स्वागत है आपका इस वीडियो में, जिसमें चिड़िया की बच्ची के सारांश पाठ पठन का अगला हिस्सा हम आगे बढ़ाएंगे। तो हमने पढ़ा था कि चिड़िया अपनी माँ के पास लौट जाना चाहती है। तो उसने माधवदास जी को कहा कि उसकी माँ उसकी राह देख रही होगी। वह माधवदास जी से माधवदास जी से कहती है कि वह उन्हें नहीं जानती। सोना क्या होता है उसे नहीं पता। वह केवल सूरज, धूप, घास, पानी और फूल को जानती है। तो वह उनके बगीचे में नहीं रहेगी, अपने घर चली जाएगी। तो माधवदास जी उस चिड़िया को किसी तरह फंसा कर अपने पास रखना चाहते हैं, पर वह अपनी माँ के पास अपने घर जाना चाहती है, लेकिन माधवदास जी बार बार बातों में उलझाकर उसे रोक लेते हैं। इसी बीच माधवदास जी एक बटन दबा देते हैं, जिसकी आवाज़ से एक नौकर दौड़ा आता है। आपको पता ही जैसे है ना, कोई बेल वगैरह, ठीक है। अब आप समझ सकते हैं नौकर को क्यों बुलाया। माधवदास जी ने इशारे से उसे चिड़िया को पकड़ने को कहा। चिड़िया इन सब बातों से अनजान थी, क्योंकि बड़ी चतुराई से माधवदास जी उसे अपनी बातों में फंसाए हुए थे। वे उससे पूछ रहे थे कि उसके कितने भाई बहन हैं। यह जानना, वह जाना चाहती है तो जाए, पर कल फिर आने का वादा करे। ये बातें वो कर रहे थे। तो वे उससे कह रहे थे कि अभी तो बहुत उजाला है, डरो मत, थोड़ा रुक कर जाना। लेकिन चिड़िया जाने की रट लगाए थी, ठीक है, जैसे बच्चे को भी फंसा रहा होता है, ठीक है, समझे बच्चों। तो अभी हमने पढ़ा कि बटन दबाकर सेठ मतलब चिड़िया को फांसने की तैयारी करे, नौकर को बुला लिया है, ठीक है। तो यह सब इस पृष्ठ में भी वही चल रहा है, ठीक है। तो उन्होंने नौकर को इशारा कर दिया था कि चिड़िया को पकड़ने के लिए तैयार रहे, तो उन्होंने फंसाया भी हुआ था चिड़िया को बातों में। तो बच्चों अचानक चिड़िया ने किसी कठोर स्पर्श को महसूस किया, ठीक है, कठोर स्पर्श, नौकर ने पकड़ना चाहा। वह चीख मार कर चिल्लाई और एकदम से उड़ी। सेठ का नौकर उसे पकड़ कर भी नहीं पकड़ सका, ठीक है ना। चिड़िया एक सांस में उड़ती हुई अपनी माँ के पास पहुंची और उसकी गोद में गिरकर सुबकने लगी, मतलब रोने लगी, जैसे एक बच्चा किसी गुंडे से बचकर आता है। माँ के पूछने पर वह कुछ बता ना सकी। बड़ी देर तक चिड़िया की माँ उसे ढांढस बंधाती रही, बंधाती रही और वह माँ की छाती से चिपक कर सो गई। तो ऐसे जैसे कभी पलक पलक खोलेगी ही नहीं, ठीक बच्चों, क्योंकि वह बहुत डर गई थी। तो हमने इस पाठ से वही सीखा जो सीखना चाहिए। माँ बाप हमें मना करते हैं, इधर नहीं उधर नहीं, बिना पूछे जाना, तो समझो चिड़िया की बच्ची। अगर बाहर हमें कोई लगता है कि हमें लालच दे रहा है तो फंसना नहीं है बच्चों, डसना है किसको, अपनी सोच को, और भाग निकलना है, ठीक है बच्चों। तो ये थी वीडियो सारांश की। धन्यवाद।